अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए April 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि April मंथ में आपके Partner की आपके लिए इस Relationship के लिए क्या एनर्जीज रहेंगी, finally you know April month में क्या हो रहा है, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप April मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं April 2024 की Love Tarot Reading. चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि April 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली April मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं wish granted and nine of cups reverse. Nine of cups भी टैरो में कहीं विश कम ट्रू होने की बात करता है और कहीं देखिए इसी से रिलेटेड April मंथ में आप लोगों की लव लाइफ में रहता हुआ दिख रहा है। अब ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सब Aquarius के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship से रिलेटेड कोई विश या तो आपकी पीछे पूरी हुई या फिर April मंथ में पूरी हो रही है और इसीलिए आप काफ़ी कैजुअल, काफ़ी केयर फ्री, काफ़ी केयरलेस हो रहे हैं, या फिर जो भी आप दोनों के बीच में हो रहा है आपको ऐसा लग रहा है कि अब वो विश, अब वो डिज़ायर जो कि आपकी इस Relationship से रिलेटेड है वो पूरी हो जाएगी और उस सिनेरियो में भी फिर से मैं कहूँगी आप काफ़ी केयरलेस, काफ़ी केयर फ्री और काफ़ी कैजुअल होते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है Partner को, Relationship को फॉर ग्रांटेड भी आप लेते हुए दिख रहे हैं। रनिंग इनटू का कार्ड कहता है कि मन ही मन आपको ऐसा लग सकता है कि भाई अचानक से कुछ हो गया तो हो गया। आप हो सकता है कि उतने एक्शन, उतने इनिशिएटिव्स नहीं लेना चाह रहे हैं, या फिर मैं कहूँगी कि एक एक्स्ट्रा एफर्ट या एक्स्ट्रा इनिशिएटिव एक्शन Partner के लिए, इस Relationship के लिए नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। आप बहुत ही केयर फ्री, बहुत ही कैजुअल फिर से मैं कहूँगी होते हुए दिख रहे हैं। बहुत ज़्यादा फ्यूचर के बारे में नहीं सोच रहे हैं, बहुत ज़्यादा पास्ट में अगर कोई बात हुई उसके बारे में नहीं सोच रहे हैं, करंट मोमेंट को एंजॉय करना चाह रहे हैं और जैसे चीज़ें जा रही हैं वैसे ही उनको लेते जाना चाह रहे हैं। लेकिन कहीं एंड April के लिए hiding from you and six of swords reverse के कार्ड कहते हैं या तो आप अपने Partner से छुप रहे हैं या फिर आपके Partner आपको ऐसा लग सकता है आपसे छुप रहे हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज एक स्टक एनर्जीज आप महसूस कर सकते हैं। कुछ चेंजेस आप चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, आप कहीं किसी चीज़ से आगे बढ़ना चाह रहे हैं। अब देखिए ये आगे बढ़ना सब Aquarius के लिए डिफर करेगा।
कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे अगर किसी भी चीज़ को लेकर आप स्टक महसूस कर रहे थे या Relationship में एक स्टक एनर्जीज थी, तो आप कहीं इन्हीं स्टक एनर्जीज में से Relationship को या खुद को या Partner को बाहर निकालना चाह रहे हैं, या फिर सिंपली हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, उससे रिलेटेड इश्यूज़ हो रहे हैं, उससे रिलेटेड मसले हो रहे हैं, आपके ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं, या देखिए किसी भी रीज़न की वजह से ये जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा एक स्टक एनर्जीज आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं और किसी वजह से या तो आप अपने Partner से छुप रहे हैं या फिर आपको ऐसी फीलिंग हो सकती है आपके Partner आपसे छुप रहे हैं। और अब आपके Partner की एनर्जीज देखते हैं तो आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है शॉकिंग, और ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर काफ़ी सरप्राइज आपके Partner होते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए शॉकिंग के अगर हम लिटरल मीनिंग को देखें तो हैरान होने की बात करता है, क्योंकि ये मंथली रीडिंग है तो बहुत बड़ा कोई इशू या बहुत बड़ा कोई रीज़न इसी हैरानगी का उनकी तरफ से नहीं रहता हुआ दिख रहा। बट येस देखिए मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि थोड़ा सा हैरान हो रहे हैं इन द प्रोसेस. कुछ के लिए हो सकता है परेशान हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी हो रहा है कहीं उनकी एक्सपेक्टेशन से बाहर है या फिर इतना वो उसको डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे हैं। और देखिए ये सब Aquarius और उनके Partner के लिए डिफर करेगा, लेकिन आपके लिए हमने देखा आप बहुत केयर फ्री हो रहे हैं। Partner के लिए आपके मन में बहुत प्यार है, लेकिन फिर भी आप एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं ले रहे हैं, फिर भी चीज़ों को कैजुअली रख रहे हैं। हो सकता है ये चीज़ आपके Partner को डाइजेस्ट ना हो रही हो। और जो एक चीज़ मेरे माइंड में आई, मैंने कहा ये जनरल रीडिंग है, सब Aquarius के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे इसी हैरानगी के, इसी you know एक सरप्राइज वाली एनर्जीज के, जो भी वो मन ही मन महसूस कर रहे हैं। कहीं सरफेस लेवल के लिए मैजिशियन का कार्ड कहता है बहुत कॉन्फिडेंटली चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर डील करते हुए दिख रहे हैं। थोड़े से इन द प्रोसेस मैनिपुलेटिव भी हो सकते हैं, डिप्लोमेटिकली भी चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं और बहुत एक कॉन्फिडेंस उनको खुद पे, इस Relationship पे या फिर आप पे रहता हुआ दिख रहा है। और इसी कॉन्फिडेंस के साथ फिर से मैं कहूँगी वो हर चीज़ को डील कर रहे हैं। इनफैक्ट कुछ Aquarius के Partner के लिए हो सकता है कि आपको लेकर, इस Relationship को लेकर वो भी कहीं ओवर कॉन्फिडेंट हो रहे हैं। अगर आप दोनों के बीच में कुछ मसले हुए, कुछ इश्यूज हुए या फिर किसी भी तरीके का डिसएग्रीमेंट हुआ या फिर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हुआ जिसकी वजह से किसी भी लेवल पे एक गैप आया, आपके Partner के लिए यहाँ पे रिटर्निंग का कार्ड कहता है कि वो रिकंसिलिएशन चाहते हैं, चीज़ों को रिजॉल्व करना चाहते हैं, आपके पास वापस आना चाहते हैं। लेकिन साथ ही साथ जस्टिस का कार्ड कहता है कि बहुत ही लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। जो भी डिसीजन चॉइस वो लें उसके लिए बहुत ज़्यादा प्रोज एंड कॉन्स के बारे में सोचते हुए दिख रहे हैं। ऐसा नहीं है कि जो उनकी गट फीलिंग कह रही है मिड अप्रैल में वैसा वो कर रहे हैं, या फिर एकदम से होता है ना इम्पल्सिव होके एक्शन ले लिया, इम्पल्सिव होके चीज़ों को करा, ऐसा उनके लिए नहीं रह-, रहता हुआ दिख रहा है, स्पेशली मिड अप्रैल तक। कहीं बहुत लॉजिकली हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए ही चीज़ों को डील कर रहे हैं। इनफैक्ट देखिए अप्रैल मंथ में आपको ऐसा भी लग सकता है Aquarius कि आपके Partner उतना इमोशनल नहीं हो रहे हैं, इतना सेंटिमेंटल नहीं है, उनकी तरफ से इमोशन सेंटिमेंट्स कहीं मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए एंड अप्रैल के लिए intuitive insights and two of swords के कार्ड्स कहते हैं मन ही मन उनको काफ़ी एक क्लैरिटी आ रही है, काफ़ी ज़्यादा उनकी एक इनर वॉइस या फिर अंतर मन की आवाज़ उनको you know, अ, एक बोलते हैं कि एडवाइस दे रही है, काफ़ी कुछ कह रही है और कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाहते हैं लेकिन ले नहीं रहे हैं। बहुत ज़्यादा अटक के एक ही चीज़ में बैठ गए हैं, बहुत सारी चीज़ों को देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि एक स्टक एनर्जीज हैं जहाँ पर ना तो वो एक्शन ले रहे हैं, जहाँ पर एक्शन लेने की ज़रूरत है, ना ही वो डिसीजन ले रहे हैं। और जैसे होता है ना कि आंखों में पट्टी बांध के, कानों में रुई डाल के वो बैठ गए हैं। और अब देखते हैं Aquarius की अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जो भी आप दोनों की एनर्जीज हो, अप्रैल स्टार्टिंग काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे लवर्स के नीचे रिमाइंडर्स का कार्ड कहता है या तो पुराने जो भी पल आप दोनों ने एक दूसरे के साथ बिताए उनका वास्ता रखते हुए उनके बारे में आप दोनों बहुत सोच रहे हैं और कहीं इसीलिए बहुत एक पैशनेट, बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज हैं, काफ़ी एक फिजिकल इंटीमेसी आप दोनों के बीच में रहती हुई दिख रही है, या अदरवाइज भी एक you know intimacy आप दोनों के बीच में रह रही है, बहुत एक स्ट्रॉन्ग डीपर लेवल का कनेक्शन आप दोनों एक दूसरे के साथ महसूस करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है सोलमेट या फिर Twin flame वाला कनेक्शन आप अपने Partner के साथ या Partner आपके साथ महसूस कर रहे हैं। लेकिन मिड अप्रैल कहीं बहुत ग्रेट नहीं रहता हुआ दिख रहा है, या फिर मैं कहूँगी मिड अप्रैल के बाद से एंड अप्रैल तक बहुत ग्रेट चीज़ें नहीं रह रही हैं और ख़ासकर मिड अप्रैल नहीं अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है किसी चीज़ को लेकर एक स्ट्रेस टेंशन रह सकता है। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं और देखिए ये आपकी भी एनर्जीज हो सकती हैं Aquarius, आपके Partner की भी हो सकती हैं, लेकिन आपके Partner की मिड अप्रैल में ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि उनके लिए जस्टिस के कार्ड में हमने देखा कि बहुत लॉजिकली चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं और कहीं देखिए इन द प्रोसेस एक फ़िक्र, एक सोच भी रहती हुई दिख रही है। ये फ़िक्र का रीज़न सब Aquarius और उनके Partner के लिए डिफर करेगा, लेकिन नाइन ऑफ सोर्ड्स के नीचे हाई मेंटेनेंस का कार्ड कहता है आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है।
कि इस Relationship को मेंटेन करने में बहुत एफर्ट लगता है, बहुत हाई मेंटेनेंस है। अब देखिए हाई मेंटेनेंस भी सब Aquarius और उनके Partner के लिए डिफ़र करेगी। कुछ के लिए हो सकता है इन टर्म्स ऑफ मनी, पैसा, हाई मेंटेनेंस आप महसूस कर रहे हैं, यानी कि बहुत Partner के फाइनेंशियल नखरे झेलने पड़ते हैं। जैसे होता है ना, बहुत सारे गिफ्ट्स देने हैं, बहुत उनको अच्छी अच्छी जगह पे डिनर या फिर लंच या फिर कॉफ़ी के लिए लेकर जाना पड़ रहा है, या you know उनकी एक्सपेक्टेशन है। कुछ के लिए हो सकता है आपके Partner या फिर आप बहुत डिमांडिंग हैं टाइम की वजह से कि भाई बहुत ज़्यादा Partner का टाइम चाह रहे हैं। तो जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा कहीं हाई मेंटेनेंस आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस करते हुए दिख रहे हैं और ये एक फ़िक्र का रीज़न रहता हुआ दिख रहा है। और इसीलिए यहाँ फिर अदरवाइज एंड April के लिए किंग ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है आप दोनों में से कोई एक काफ़ी कंट्रोलिंग, काफ़ी डोमिनेटिंग होते हुए दिख रहे हैं, या आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन आपके Partner की ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि आपके Partner के लिए यहाँ पे मैजिशियन का कार्ड है। बहुत ज़्यादा लॉजिकली, बहुत ज़्यादा माइंड से चीज़ें डील करते हुए दिख रहे हैं। And putting thoughts in my mind का कार्ड कहता है कि आपके माइंड में भी अपने थॉट्स, अपना थॉट प्रोसेस डालते हुए दिख रहे हैं, यानी कि वो हर चीज़ अपने हिसाब से चाह रहे हैं और आपको भी कहीं उसी से रिलेटेड मैनिपुलेट करते हुए दिख रहे हैं, उसी से रिलेटेड डिप्लोमेटिकली चलते हुए दिख रहे हैं। यानी कि आपको समझ में ही नहीं आएगा कि आपके Partner कितना स्मार्टली आपको इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, कितना स्मार्टली आपको अपने हिसाब से चलाने की कोशिश कर रहे हैं और आप भी शायद उस इन्फ्लुएंस में आते हुए दिख रहे हैं। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए April 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।